स्वागत है आपका India ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं Urmilesh और प्रज्ञा, और आज आपके सामने तीन मुद्दों की चर्चा की जाएगी। मुद्दा नंबर एक, भाषाई मर्यादा क्यों भूल रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी और चुनाव आयोग क्यों खामोश है? मुद्दा नंबर दो, भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरी BJP को क्या श्री राम का सहारा है? और मुद्दा नंबर तीन, Manish Sisodiya के आंखों के आंसू क्या हमारी न्याय प्रणाली पर टिप्पणी है? इन तीन मुद्दों की चर्चा होगी, मगर हम शुरुआत करना चाहते हैं क्योंकि चुनाव चल रहे हैं दोस्तों। प्रधानमंत्री Narendra Modi एक के बाद एक ऐसे बयान दे रहे हैं जो अपने आप में बहुत शॉकिंग है। मसलन उन्होंने जो ताजा बयान दिया है उसमें कहा है कि भाई कमल का बटन ऐसे दबाओ मानो Congress को फांसी पर चढ़ा दिया जाए।
कमल के निशान पर ऐसे बटन दबाओ, ऐसे बटन दबाओ कि उनको सजा पक्की हो जाए। जैसे उनको फांसी दे रहे हो ना, ऐसे कमल के निशान पर बटन दबाओ।
अब बड़ा सवाल यह कि क्या यह बयान हिंसा की वकालत कर रहा है? और सबसे बड़ी बात, वो चुनाव आयोग जो प्रियंका गांधी वाड्रा और आम आदमी पार्टी को नोटिस भेज देता है, इस बयान पर खामोश क्यों है? क्योंकि प्रधानमंत्री यहां नहीं रुके हैं। उन्होंने राहुल को मूर्खों का सरदार बताया, राहुल के बारे में उन्होंने भ्रामक प्रचार भी किया जो अपने आप में बहुत शॉकिंग है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत हम करना चाहेंगे Urmilesh से।
मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री जी की भाषा जो मर्यादित होनी चाहिए, लोकतांत्रिक होनी चाहिए, भारत जैसे बड़े देश के प्रधानमंत्री के अनुकूल होनी चाहिए, वो बिल्कुल उसके उल्टी है। निरंकुशता की भाषा है। ऐसा लगता है कि उसमें टॉलरेंस नहीं है, किसी तरह की सद्भावना नहीं है, किसी तरह की लोकतांत्रिकता उसमें नहीं है। मैं स्वयं चकित हूं इस भाषा को सुनकर।
इस मुद्दे पर क्या है आपका पंच, प्रज्ञा?
अभिसार, मुझे ये लगता है कि दिल्ली के चुनाव से पहले करंट लगाने की बात हुई थी और अब बात हो रही है फांसी की, तो एक सवाल पैदा होता है कि क्या प्रधानमंत्री की पार्टी के बारे में, किसी नेता के बारे में उनकी पार्टी के ऐसा कहा जा सकता है, और अगर कहा तो क्या होगा?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि चुनाव आयोग की खामोशी यह साबित करता है कि आखिर क्यों सुप्रीम कोर्ट को यह महसूस हो रहा था कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति जो है निष्पक्ष होनी चाहिए, और उसमें जो तीन सदस्य थे उसमें क्यों सत्ता पक्ष जो है वो कमजोर होना चाहिए और जो न्यूट्रल तबका है वो हावी होना चाहिए? चुनाव आयोग की खामोशी चुनाव आयोग पर सवाल है। Urmilesh जी, अपने आप में इतना शॉकिंग है कि आप फांसी की बात कर रहे हैं। अगर कुछ देर के लिए हम मान भी लें भाई सांकेतिक प्रयोग था शब्दों का, ये सांकेतिक भी देखा जाए तो कितना शॉकिंग है। आप फांसी की बात कर रहे हैं, आप जानते हैं कि भाजपा का जो अंधभक्त है, चाहे वो सोशल मीडिया में हो चाहे वो सड़क पर हो, वो सबसे ज्यादा उग्र है। कुछ लोग इसकी तुलना डोनाल्ड ट्रंप से कर रहे हैं जब वो हार रहे थे और जिस तरह के भाषण उन्होंने दिए थे और उसका नतीजा हमने कैपिटल हिल में देखा था। प्रधानमंत्री का इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करना शॉकिंग है।
देखिए, प्रज्ञा ने अभी जो बात कही करंट लगने वाली की बात जो उस समय के चुनाव की, तो उसमें तो कोई कह सकता है थोड़ा बहुत, बहुत कोशिश करेगा अपने को बचाने की कि भाई करंट लगना एक मुहावरा है, लेकिन ये जो है फांसी, इसमें तो हिंसा की बू आती है, निरंकुशता की बू आती है।
हम्म।
ऐसा लगता है कि जो आपका प्रतिपक्षी है, जिससे आपको मुकाबला जिसका है, उसको आप जीवित नहीं छोड़ना चाहते, <laughs> उसकी आप राजनीतिक तौर पे बिल्कुल उसको खत्म कर देना चाहते हैं।
हम्म।
अरे भाई, लोकतंत्र में ऐसा नहीं होता है। लोकतंत्र में आप जीतते हैं और लोकतंत्र जीतता है, मेजॉरिटी जीतती है, माइनॉरिटी जीवित रहती है और माइनॉरिटी को सुनना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
दुनिया के तमाम खूबसूरत डेमोक्रेटिक जो कंट्रीज हैं, डेमोक्रेसीज जो हैं, उन डेमोक्रेसीज में जो प्रतिपक्ष है उसकी शैडो कैबिनेट होती है, शैडो कैबिनेट होती है।
हम्म।
हमारे यहाँ तो आप पूछेंगे नहीं चिदम्बरम को, आप पूछेंगे नहीं Rahul Gandhi को, आप पूछेंगे नहीं किसी भी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में। पार्लियामेंट्री कमेटी का क्या हाल है आप देख रहे हैं। तो मुझे लगता है माननीय प्रधानमंत्री जी जो देश और दुनिया में अपने को भारत के एक छत्र बड़े नेता के तौर पे पेश करते हैं और जाहिर है उनको बड़ी मेजॉरिटी मिली हुई है, लेकिन गरिमा और मर्यादा जिस तरह से उनके उनकी भाषा में गायब है, मैं चकित हूं कि ऐसा क्यों ऐसा वो कर रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म। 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 और मैं आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Rahul Gandhi को भी मूर्खों का सरदार बताया।
सरदार
बात वहां नहीं रुकती। आपको याद है Rahul Gandhi को ट्रोल करने के लिए अक्सर जो एक उनके एक बयान का हवाला दिया जाता है कि एक तरफ से आलू डालेंगे दूसरी तरफ से सोना निकलेंगे। अब Rahul Gandhi उस बयान में जिक्र कर रहे थे गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री यानी स्वयं Narendra Modi जी का, मगर प्रधानमंत्री ने प्रज्ञा इसका भी इस्तेमाल किया। चलिए आप, आप देखिए, आपकी भाषा जो है, आपका जो ट्रोल तंत्र है, आपका जो प्रचार तंत्र है जो बहुत जहरीला है, उसके जैसा तो हो ही रहा है।
जी।
मगर सबसे शॉकिंग बात, चुनाव का पर्व एक इतना खूबसूरत जश्न है, आपने उस खूबसूरत जश्न के साथ भी हिंसा जोड़ दिया फांसी जोड़कर।
अभिसार देखिए, आजकल ऐसा हो गया है कि इलेक्शन आता है और किसने क्या कहा इसके ऊपर चर्चा होती है। इलेक्शन यही बन के रह गया कि देखिए फला ने ऐसा कह दिया, फला ने ऐसा कर दिया।
और जो जनता के मुद्दे हैं, भाई बेरोजगारी है, महंगाई है, दूसरे मुद्दे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करना है और तमाम जो मुद्दे हैं उनके बारे में चर्चा होती नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक तरह से आप शगुफा छोड़ दीजिए और जनता को गुमराह कर दीजिए।
हम्म।
लेकिन एक और चीज़ है, हम ये भी कह सकते हैं Urmilesh जी कि क्या फ़र्क पड़ता है, किसी ने कुछ कह दिया तो क्या हुआ, लेकिन इससे समाज में राय बनती है, एक धारणा बनती है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री का जो दर्जा है वो और ऊंचा होना चाहिए, दूसरों के मुकाबले उनको अच्छा कहना चाहिए।
Urmilesh जी, आप जानते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बौखलाहट है Rahul Gandhi से। देखिए, एक तरफ तो आप सीधा फांसी की बात कर रहे हैं, मगर वो फांसी पर दिया गया बयान जो है वो आइसोलेशन में नहीं है। उससे पहले जिस तरह से मैंने जिक्र किया, मूर्खों का सरदार आप बता रहे हैं, आप उनके बारे में भ्रामक और झूठा प्रचार कर रहे हैं, और अब आप फांसी की बात कर रहे हैं। आप देश की जनता को बता रहे हैं कि इस वक्त मेरे मन में क्या है, प्रधानमंत्री के मन में क्या है। And you have been so open about it, you've been so transparent about the hatred inside your heart, जो नफरत है आपके दिल में, और आप अपने समर्थक को क्या बनाना चाहते हैं, प्रॉब्लम यह है।
और सबसे ताजुब की बात यह है कि प्रधानमंत्री को अगर अपने प्रति लोगों को मोबिलाइज करना होता है, जब कभी उनको लगता है कि, तो वो अपनी एक अजीब तस्वीर पेश करते हैं, मानो उन पर विपक्ष जो है बहुत प्रहार कर रहा है, बिलो द बेल्ट उन पर अटैक कर रहा है। कई बार वो कहते हैं मैं पिछड़ा हूं इसलिए ऐसा कहा, मैं बैकवर्ड हूं इसलिए मुझे ऐसा कहा, मैं इस परिवार से आया हूं इसलिए मुझे ऐसा कहा।
हम्म।
तो अपने लिए तो इतना इकट्ठा करते हैं वो करुणा, करुणा इकट्ठा करते हैं लोगों से कि लोग द्रवित हो जाएं कि अरे मोदी जी के बारे में ऐसा विपक्ष ने कह दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन स्वयं मोदी जो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं इस देश के, जिन पर इस डेमोक्रेसी को आगे बढ़ाने का, प्रॉस्परस करने का, ज्यादा स्ट्रेंथन करने का इतना बड़ा कार्यभार देश की जनता ने दिया है, लेकिन वो कर क्या रहे हैं?
हम्म। हम्म।
जिस तरह की,
नहीं, मगर मोदी जी को पता है Urmilesh जी, एक चीज और बताने की जरूरत है। अगर वो ये कहते हैं ना कि भाई मुझे गालियां दी जाती हैं और मैं उस गाली को ऊर्जा बनाता हूं, तो उन्हें देश की जनता को यह भी बताना चाहिए कि उन्हें, और अगर उनके परम मित्र की कोई आलोचना करता है तो उनका क्या हश्र होता है।
हाँ।
चार चार साल से भीमा कोरेगांव मामले में आपने लोगों को जेल में डाला हुआ है, केसेस क्या कोई नहीं जानता है, स्टूडेंट एक्टिविस्ट जेल में है, यूएपीए की धाराओं में बंद हैं, पत्रकार बंद हैं।
जेल में महुआ मोइत्रा को तो सिर्फ उनके जो मित्र जिनकी चर्चा आप कर रहे हैं, अगर उन पर और माननीय प्रधानमंत्री पर वो अटैक न करती तो आप क्या समझते हैं महुआ मोइत्रा का मामला इस कदर आगे बढ़ता?
हाँ, हम्म, Rahul Gandhi, संजय सिंह, सिर्फ इसलिए कि इन्होंने अडानी पर सवाल उठाया, आपने उन्हें जेल में बंद कर दिया, एक की सांसदी आपने छीन ली, तो यह भी तो हकीकत है।
संजय सिंह
आप क्या करते हैं? पवन खेरा एक बयान देते हैं, जो प्लेन टारमैक में पहुँच जाती है असम पुलिस।
जी हाँ जी हाँ। बिल्कुल।
जी जी।
तो आप क्या कर रहे हैं ये भी तो देखिए।
और इसकी वजह से देखिए, जब देश के बड़े नेता इस तरह की भाषा बोलते हैं तो जो Twitter पर, Facebook पर, व्हाट्सएप पर जिस तरह की भाषा का आप जहर देख रहे हैं, वो जहर कहाँ से आ रहा है?
वो तो दिख रहा है, वो तो दिख ही रहा है।
अभिसार।
हम्म
वो जहर बड़े नेताओं के इस तरह से इंकरेज करने से आ रहा है। अगर आप ही ऐसी भाषा बोलेंगे तो लोग क्या बोलेंगे?
हम्म
जिस तरह की भाषा आपके खिलाफ, मेरे खिलाफ, इनके खिलाफ इस्तेमाल की जा रही है आज सोशल मीडिया पर, वो भाषा कहाँ से आ रही है?
हम्म हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म हाँ बिल्कुल हाँ
आप बताइए। कम से कम वाजपेयी और आडवाणी इसी पार्टी के थे, लेकिन वो भाषा का संयम इस तरह नहीं खोते थे।
जी।
हाँ।
उनके प्रति जो है,
मैं मैं एक चीज बताना चाहता हूँ, अटल जी का ही वो बयान है कि सरकारें आएँगी जाएँगी मगर ये देश बना रहना चाहिए। उस बयान का यही मकसद था कि भाई आपके शब्दों में आप जो चयन करें उन शब्दों का, वो ऐसा ना हो कि लोगों में जो है टकराव हो और ये इस तरह से मनमुटाव हो।
जी।
मैं आपको एक
जी।
हम्म हाँ।
एक वाक्य बस कहना चाहता हूँ, माफ कीजिएगा। देखिए, मुझे याद है वो दिन, उन दिनों में पटना में पोस्टेड था नवभारत टाइम्स में।
हम्म हम्म
लाल कृष्ण आडवाणी जब गिरफ्तार किए गए थे बिहार में, समस्तीपुर में, राम रथ यात्रा के दौरान, क्योंकि दंगा फसाद हो रहा था देश में, जहाँ वो जाते थे उसके आसपास दंगा हो जाता था, उसकी वजह से वीपी सिंह ने लालू यादव को कहा कि आप इनको अरेस्ट करना ठीक होगा।
हाँ। हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
लालू ने परमिशन मांगी थी, अरेस्ट कर लिया। अरेस्ट करके आडवाणी जी को जितने अफसर गए उन्होंने प्रणाम किया, बहुत इज्जत बख्शी और उनको हेलीकॉप्टर से मसानजोड़ ले जाया गया।
हम्म हम्म
वहाँ के सबसे सुंदर गेस्ट हाउस में उन दिनों झारखंड बिहार का पार्ट हुआ करता था, और प्रमोद महाजन और आडवाणी जी के लिए सर्किट हाउस के दो जो कमरे थे सबसे अच्छे वो दिए गए और उनके परिवार को भी हेलीकॉप्टर से मसानजोर पहुँचाया गया मिलने के लिए।
हम्म
तो एक दौर वो था।
हम्म
और आज हम क्या देख रहे हैं कि आप लोगों को बर्बाद करने पर तुले हुए हैं, बिल्कुल नफरत है विपक्ष से एक दूसरे को।
हम्म ठीक है ठीक है। बिल्कुल विपक्ष से नफरत है, वो हमें एजेंसीज के तेवर में दिखाई देते हैं। मगर बड़ा सवाल ये है, हाँ, और प्रज्ञा मैं बात करना चाहूँगा चुनाव आयोग को लेकर।
जी।
मैंने अपने पंच में भी कहा था कि देखिए चुनाव आयोग को लेकर सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया था जिसमें कहा गया था कि चुनाव आयुक्तों का जो चुनाव होगा उसमें प्रधानमंत्री, नेता विपक्ष और चीफ जस्टिस ऑफ India होंगे।
जी।
मोदी सरकार ने इसे ही पलट दिया। अब वो चाहते हैं कि इस समिति में तीन लोग हों, मगर प्रधानमंत्री हो, नेता विपक्ष हो और मंत्रिमंडल का एक कैबिनेट मंत्री हो।
और एक कैबिनेट मंत्री
जी।
यानी कि आप पूरी तरह से चुनाव आयोग को कंट्रोल करना चाहते हैं। चुनाव आयोग ने जो पूरी तरह से खामोशी अख्तियार कर रखी है प्रधानमंत्री के भाषणों में, यह बताता है कि वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला कितना जरूरी था, किस कदर चुनाव आयोग को निष्पक्ष होने की जरूरत है ताकि वो ऐसे मुद्दों पर कार्रवाई करे।
निष्पक्ष इसलिए भी होना ज़रूरी है अभिसार, जैसे वो मूर्खों का सरदार जो एक कमेंट है,
हम्म
भाषा
वो वो भाषा मतलब वो कौन है मूर्खों का सरदार? मूर्ख कौन है इसमें?
हम्म
क्या वो Congress पार्टी के कार्यकर्ता हैं या जनता जो
या आम जनता।
क्योंकि जनता वोट भी तो कर रही है।
वोट करती है Congress के लिए?
आप अपने देश की जनता को मूर्खों का सरदार बोल रहे हैं।
बिल्कुल। एक तरह से यही मतलब निकाला जा सकता है ना, सीधी सीधी बात है कि आप मूर्खों के सरदार तो मूर्ख कौन?
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि जब आप इस भाषा का इस्तेमाल करते हैं तो आप एक व्यक्ति के खिलाफ भीड़ को खड़ा कर रहे हैं। और यह ना भूलें, ये जो प्रोपेगेंडा चलता है, आप ना सिर्फ नेता के खिलाफ, चलिए Rahul Gandhi के पीछे पूरी एक Congress की भीड़ है, मगर यहां जो पत्रकार बैठे हैं, आप हमें भी टारगेट करते हैं, हमारे बारे में भी झूठा और वाहियात प्रोपेगेंडा चलाते हैं।
जी। जी।
हमारे पीछे तो कोई नहीं है ना जो हमारे बचाव के लिए आएगा, मगर आप लगातार इस नफरती भाषण से, इस नफरती बयान से, इस प्रोपेगेंडा से भीड़ खड़ी कर रहे हैं लोगों के खिलाफ, जो अपने आप में बहुत शॉकिंग है। तो अब हम रुख करना चाहेंगे अपने दूसरे मुद्दे का, और दूसरा मुद्दा बहुत जरूरी है। तीन वीडियो सामने आ गए हैं नरेंद्र तोमर के बेटे देवेंद्र तोमर के, जिसमें कथित तौर पर 100 करोड़ 500 करोड़ की बात की जा रही है, तमाम चीजें हो रही हैं। जिस व्यक्ति ने वो वीडियो बनाया वो भी सामने आ गया है, वो गांजे की खेती तक की बात कर रहा है, मगर नरेंद्र तोमर उस मुद्दे पर खामोश हैं। एक छोटा सा ट्वीट देकर वो निकल जाते हैं। तो कहने का अर्थ यहां पर यह है, उस सवाल का वो जवाब दे नहीं रहे हैं, उनकी जवाबदेही नहीं है, प्रधानमंत्री खामोश है, मगर अचानक राम के मुद्दे को भुनाया जा रहा है। भाजपा को लग रहा है कि भाई जनवरी में प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है तो तापमान को बढ़ाया जाए, यानी कि राम का इस्तेमाल राजनीति के लिए। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगी प्रज्ञा।
सीधी सी बात है कि राम या किसी और देवी देवता भगवान को लेके विरोधाभास पैदा करने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। करप्शन अपना मुद्दा है और आपकी भक्ति किसी भी भगवान, किसी भी डेटी, गॉड की तरफ, वो आपका अपना मुद्दा है। तो ये तो मतलब सरासर एक तरह से लोगों को झुटलाना हुआ ना कि आप करप्शन को छुपा रहे हैं और भगवान की बात कर रहे हैं।
बताइए Urmilesh जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मैं समझता हूं कि एक जुमला उछला था, न खाएंगे न खाने देंगे। अब यह लग रहा है कि सिर्फ यह है कि हम खाएंगे लेकिन आवाज करोगे, बोलोगे तो जेल भेज देंगे। अरे भाई, सत्ता पक्ष के लोग हैं, सत्ता पक्ष पर अक्सर आरोप लगता रहा है भारत में कि भाई ये गड़बड़ी सत्ता पक्ष ने की, ये सरकार ने गड़बड़ी की। अगर आपके मंत्री के बारे में इतना सारा खुलासा हुआ है, बयान आ गया है, वीडियो आ गया है, तो कम से कम इंक्वायरी तो करा लीजिए। दूसरा कोई होता तो आप सीधे जेल भेज देते। ये हाल है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भाई वीडियो की जांच करवाइए, खामोशी तोड़िए। और सबसे शॉकिंग, दुबई में बैठा कोई शुभम जो है वो कहता है कि मैंने भूपेश बघेल को 500 करोड़ दिए, उस पर आप केस दर्ज कर देते हैं, और यहां पर आप पूरी तरह से खामोश हैं। जांच एजेंसीज कुछ नहीं करती, मगर सबसे शॉकिंग, गोदी मीडिया इसकी चर्चा तक करने से डरता है, तो पता चलता है यह मुद्दा अपने आप में कितना बड़ा छलावा है। प्रज्ञा, यहां मैं आपसे यह जानना चाहता हूं कि पूरी तरह से छलावा दिखाई दे रहा है, पूरी तरह से इन मुद्दों को संबोधित भी नहीं किया जा रहा है, जबकि देखिए उस वीडियो में कई अहम बातें हैं।
जी।
अगर आप उसको टटोलें उसे, अगर तो आप पूरी तरह से फेक करार दे रहे हैं तो चलिए साबित कीजिए वो फेक है, मगर उसके अंदर घर की बात हो रही है, कृष्णा मेनन मार्ग की बात हो रही है, उसमें भाभी जी की बात हो रही है, उसमें पैसे के लेन देन की बात हो रही है, और सबसे बड़ी बात, नरेंद्र तोमर खनन मंत्री थे 2014 से 19 के बीच में, यह भी एक हकीकत है।
जी।
इन चीजों को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। मगर अगर चलिए सरकार ना करे करे कम से कम मीडिया में तो इसको उठाया जाना चाहिए। मीडिया भी खामोश है।
बिल्कुल, मीडिया बिल्कुल खामोश है। मीडिया अपनी मन मर्जी का काम करती है, यानी कि जब ऑपोजिशन के खिलाफ कोई भी मामला दर्ज होता है या सरकार कोई आरोप लगाती है तो मीडिया बहुत एक्टिव हो जाती है, लेकिन जब किसी रूलिंग पार्टी के नेता के खिलाफ कोई एलिगेशन आता है तो मीडिया साइलेंस।
हम्म।
तो ये ये साइलेंस एक्चुअली हमको समझना चाहिए कि ये लॉन्ग टर्म में हमें मालूम है कि हमारे देश में करप्शन की एक समस्या है और ये समस्या आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, Urmilesh जी भी जानते हैं, सारे दर्शक जानते हैं, किसी पार्टी तक सीमित नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
ये एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, ये एक सोशल प्रॉब्लम क्रिएट करती है, इसको सरकार ही सॉल्व कर सकती है।
हम्म।
इस तरह से इग्नोर करने से कोई फायदा नहीं हो होगा।
Urmilesh जी, मोदी जी भी चुप, Amit Shah भी चुप, और ये सुविधावादी चुप्पी हम एक अरसे से जानते हैं। मगर देश की जनता के सामने जब आप पूरे आत्मविश्वास के साथ खड़े होकर ये कहते हैं कि मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी हूं, तो कुछ देर के लिए तो आपको विचार करना पड़ेगा, एक आत्ममंथन करना पड़ेगा, अपने गिरेबान में झांकना पड़ेगा कि नरेंद्र तोमर के मुद्दे पर भूल जाइए जांच, मेरे ख्याल से उन्हें तलब भी नहीं किया गया कहीं पर,
जी।
देखिए देखिए इसकी वजह यह है कि हमारे डेमोक्रेसी में या दुनिया की किसी भी डेमोक्रेसी में इस तरह के जो मुद्दे उभरते हैं, कोई भी समस्या आती है तो मीडिया में जब बात जाती है, मीडिया के थ्रू समाज में जाता है, समाज में चर्चा होती है, हलचल होती है और फिर सत्ता पर एक दबाव समाज बनाता है और तब सत्ता हरकत में आती है।
सवाल भी नहीं पूछा गया है। हम्म।
अगर वो स्वयं सेंसिटिव नहीं है तो, अगर वो स्वयं संवेदनशील नहीं है तो। मीडिया का ये बड़ा काम है। लेकिन आज मीडिया कर क्या रहा है?
हम्म।
दरअसल मीडिया अपनी मर्जी से भी काम नहीं कर रहा है प्रज्ञा, वो
जी।
हम्म।
सरकार की मर्जी से काम कर रहा है। Mainstream media, I am talking about mainstream media.
बिल्कुल। Yes.
और ये बात भी भारत के समाज तक नहीं जाती, इस मंत्री की कहानी या इनके बेटे की कहानी। मैं नहीं कह रहा हूं कि ये सच्ची कहानी है, लेकिन यार पता तो चलना चाहिए कि सच है कि गलत है।
हम्म। हम्म।
आप तो वो भी नहीं करा रहे हो। ये सिर्फ ये कहानी तभी आई है आपके हमारे सामने जब सोशल मीडिया ने इसको टेकअप किया, इसको जब यूट्यूबर्स ने टेकअप किया।
बिल्कुल। अरे मैं तो कहता हूँ चलिए Congress इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, डालो उनको जेल में अगर झूठा वीडियो है तो।
एग्जैक्टली। और कहानी यह है कि ये समाज में चर्चा का विषय न बने, इसलिए मेन स्ट्रीम मीडिया पर नहीं जाएगा।
हम्म
मेन स्ट्रीम मीडिया को कंट्रोल कर रहा है केवल उसका पूंजीपति नहीं।
हम्म
ये ये बिल्कुल भूल जाना चाहिए कि पूंजीपति कंट्रोल कर रहा है, नो। और एडिटर का तो कोई मतलब ही नहीं है, उसको कंट्रोल कर रही है सरकार।
हम्म हम्म।
और और जो पूंजीपति है वो सरकार का पिछलग्गू है, सरकार जो कहती है वो कारपोरेट मानता है। तो this is the I mean situation अपने देश की।
और और प्रज्ञा हो क्या रहा है समानांतर तौर पर हम देख रहे हैं मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जा रहे हैं, कह रहे हैं, याद दिला रहे हैं उन्नीस सौ बानवे की घटना की जब बाबरी गिराया गया था उसकी याद दिला रहे हैं।
जी।
Amit Shah ये कह रहे हैं कि भाई अगर मध्य प्रदेश ने हमें चुना तो हम मुफ्त यात्रा कराएँगे राम मंदिर की, जिस पर विपक्ष ने सवाल उठाया कि भाई आप होते कौन है मुफ्त यात्रा कराने वाले, और अगर आप हार गए तो क्या मध्य प्रदेश की जनता का वहाँ प्रवेश वर्जित हो जाएगा? राम का इस्तेमाल तो किया जा रहा है, मगर गरिमाओं को किस तरह से लांघा जा रहा है राम को लेकर भी।
देखिए देखिए, उस बाबरी मस्जिद को गिराने के बाद तो BJP हार गई थी, तो वो क्या याद दिलाना चाह रहे हैं, किस चीज़ की याद दिलाना चाह रहे हैं कि मतलब उनका ये कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है।
हम्म हम्म
दूसरी बात ये कि हाल ही में एक बहुत जाने माने सोशल साइंटिस्ट हैं राजीव भार्गव जी, उनकी एक किताब आई है सेक्युलरिज्म पे, इंडियन सेक्युलरिज्म पे।
हम्म हम्म
तो उन्होंने कई इंटरव्यूज में कहा है कि जहाँ धर्म की बातें ज़्यादा होती हैं, उसका वर्चस्व बढ़ता है, तो उसके साथ साथ पीछे पीछे आपको सेक्युलरिज्म की बात करनी ही पड़ेगी।
हम्म।
ये एक ये ये कुछ समय तक आप उसको पीछे रख सकते हैं, लेकिन
नहीं मगर ये तो इनकी वोकैबुलरी में है ही नहीं।
तो ये उनकी गलती है।
सेक्युलरिज्म शब्द तो गाली है भाजपा के
तो
तो गाली होती है।
लिए।
तो देखिए ये उनकी गलती भी हो, साबित हो सकती है, है ना।
हम्म
स्ट्रेटेजिकली तो मतलब आप सोच लीजिए कि वो कह रहे हैं कि बाबरी मस्जिद गिरी तो क्या हुआ, तो वो तो हम सबको पता है क्या हुआ।
हम्म बिल्कुल
और दूसरा ये कि आप धर्म की बात करते हैं रात दिन, तो सेक्युलरिज्म को कब तक दबाएँगे?
सही बात है। Urmilesh जी, आ, हम जानते हैं 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। हम लगातार देख रहे हैं Amit Shah क्या बयान दे रहे हैं, आदित्यनाथ जी प्रधानमंत्री क्या बयान दे रहे हैं। मैं आपसे एक सीधा सवाल पूछना चाहता हूं, क्या आपको लगता है कि जैसे जैसे हम लोकसभा चुनावों की तरफ जाएँगे, 22 जनवरी को एक स्टैंड पॉइंट हमें दिख रहा है प्राण प्रतिष्ठा का, क्या आपको लगता है कि तापमान बढ़ाया जाएगा श्री राम को लेकर? और क्या आपको लगता है कि ये जो मामला है चुनावी लाभ के तौर पर आ सकता है? क्या भाजपा को ऐसा लगता है? क्या इसमें एक चुनावी लाभ है, दिखता है भाजपा के लिए?
देखिए Abhisar, मेरा ये मानना है, मैं संयोगवश उत्तर प्रदेश से आता हूँ और फैज़ाबाद अयोध्या जहाँ है उसके आसपास ही मेरा भी घर है, बहुत दूर नहीं है।
हम्म हम्म
ईस्टर्न यूपी में।
हम्म।
मेरा ये मानना है कि इसका असर आसपास के कुछ इलाकों में पड़ सकता है, कुछ समाजों में पड़ सकता है, कुछ समुदायों में पड़ सकता है, पूरे देश पर इसका असर बिल्कुल नहीं पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
कितनी बार आप शिला पूजन करा का असर डालेंगे, कितनी बार आप राम मंदिर के नाम पर वोट लेंगे, बहुत बार हो चुका भाई, इतनी बार हो चुका है कि आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते।
हम्म। सही बात।
मेरे को ऐसा लगता है कि इनको डर इस बात का है कि ये जाति जनगणना का जो इशू उत्तर बिहार में शुरू हुआ है और वो उत्तर प्रदेश की जनता को भी प्रभावित कर रहा है, दूसरे और हलकों को प्रभावित कर रहा है, उसको काउंटर करने के लिए इसको इतना बढ़ा चढ़ा कर पेश करो।
हम्म। यानी कि मंडल के जवाब में कमंडल और उसके जरिए राम और साथ में आ, राम के जरिए प्रधानमंत्री मोदी का अपना करिश्मा बढ़ाना।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो ये उनकी कोशिश है। मुझे लगता है इस कोशिश में वो बुरी तरह फेल करेंगे, क्योंकि लोग आज ही जा चुके हैं कि कितनी बार आप मेरा मेरा मतलब समाज का, भाई उनका रोजगार का प्रश्न है, उनकी आप मध्य प्रदेश का इलेक्शन देख लो ना, वहां पर BJP के लोग कह रहे हैं अब तो रीवा और सतना के इलाके में जहां लगातार, या ग्वालियर वगैरह के इलाके में जो BJP के अपने जो बंदे हैं, नेता हैं, वो कह रहे हैं कि भाई हमसे तो लोग कह रहे हैं कि रोजगार नहीं मिला है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हम इतना आपको देंगे, तो मुफ्त में आप बहुत सारी चीजें लोगों को दे रहे हो, आप कह रहे हो रोजगार का भत्ता भी कई लोग दे रहे हैं, लेकिन रोजगार नहीं दे रहे हैं।
हाँ।
तो आप एक समाज को निखट्टू समाज बना रहे हो।
हम्म।
एक शब्द है ना, निखट्टू समाज, निखट्टू रहे।
हाँ। हाँ हाँ।
आप ऐश करें, आपके बेटे बेटियां ऐश करें, विदेश के यूनिवर्सिटीज में पढ़ें, लेकिन अपने देश के जो बच्चे हैं वो पढ़ाई ठीक से ना कर सकें, यूनिवर्सिटीज को डिस्ट्रॉय कर दें, नौकरियां ना हो, कहें कि तुमको दो हजार रुपया देंगे।
हम्म। बिल्कुल। ठीक है। हाँ।
अरे कमाल का समाज बना रहे हो भैया, ये किस तरह का India है, किस तरह का भारतीय समाज बना रहे हो।
बिल्कुल। हाँ। सही कह रहे हैं आप। प्रज्ञा, बहुत संक्षिप्त में इसके पहले कि मैं अपने तीसरे मुद्दे का रुख करूं, क्या आपको लगता है, मुझे याद है जब गांधी मैदान में तेजस्वी यादव ने भाषण दिया था और उन्होंने बहुत ही आसान शब्दों में जनता से पूछा था कि भैया तुम्हें हिंदू मुस्लिम चाहिए या नौकरी चाहिए, क्या आपको लगता है कि विपक्ष के नेताओं का यही पंच, यही एक तरह से राजनीतिक दस्तक होनी चाहिए आने वाले समय में अगर हम विपक्ष की राजनीति करें तो?
नौकरी चाहिए।
बिल्कुल अभिसार, अगर आपने अपने आइडियोलॉजिकल मूरिंग्स को आपने खो दिया एज ऑपोजिशन, आप सॉफ्ट हिंदुत्व वगैरह वगैरह हिंदुत्व करने लगे तो आपके लिए नुकसान ही होगा।
हाँ।
अब इलेक्शन में रिजल्ट क्या आता है उसमें कई फैक्टर्स होते हैं, वो हम अभी कह नहीं सकते, लेकिन सीधी सी बात है कि अगर आप आइडियोलॉजिकली कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो फिर आपको इलेक्टोरली भी
हम्म। हाँ।
एग्जैक्टली, she is right.
कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ेगा।
चलिए अब हम रुख करते हैं तीसरे मुद्दे का। वो तस्वीर आपको याद होगी जब Manish Sisodiya को इजाजत दी गई थी छह घंटों के लिए अपनी बीमार पत्नी से मिलने के लिए। वो बाहर आते हैं, उनकी आंखों में आंसू होते हैं। जाहिर सी बात है, भारतीय जनता पार्टी इस तस्वीर पर भी जश्न मना रही है, भ्रष्टाचारी के साथ अच्छा हुआ ऐसा हुआ, ये तमाम बातें कही जा रही है। मगर हम ये ना भूलें कि जब सुप्रीम कोर्ट में मामला सामने आया था तो जिरह के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने यह तक कहा था कि यह मामला दो मिनट नहीं टिकेगा अदालत में, और आ, रिश्वत के कोई प्रमाण नहीं है, ये तमाम बातें जिरह में हैं। और हम सब जानते हैं कि prevention of money laundering act, इसमें पुख्ता सबूत की बहुत जरूरत है। आज मनीष सिसोदिया की आंखों के वो आंसू, क्या हमारी न्यायिक प्रक्रिया पर टिप्पणी है? क्या है इस मुद्दे का पंच? बताएंगे Urmilesh.
देखिए, मनीष सिसोदिया के मामले में निस्संदेह आप जो कह रहे हैं सही है, लेकिन मेरा कहना है कि मनीष सिसोदिया के अलावा अनेक ऐसे लोग हैं, स्वयं उनकी पार्टी के संजय सिंह जी हैं और भी बहुत सारे लोग जो महाराष्ट्र में हैं, जो राजनीतिक रूप से, वैचारिक रूप से मौजूदा सत्ता को बेहद नापसंद है, उनको जेलों में ठूंस कर रखा गया है झूठे मामलों में, और न्यायिक प्रक्रिया लगातार डिले करती रहे, ये सरकार की मंशा है। मुझे लगता है उनको न्याय देर सबेर जरूर मिलेगा।
प्रज्ञा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, सीधी सी बात है, पत्रकारों का काम है कि वो कोर्ट के डॉक्यूमेंट देखें, इस केस को देखें, इन्वेस्टिगेशन को देखें और जनता तक पहुंचाएं सही इन्फॉर्मेशन। लेकिन मन मर्जी, फिर वही बात कि जो उनको अच्छा लगता है सुनो, सुनने में किसी भी वजह से, वो हमें वही बताते हैं और निष्पक्ष पत्रकारिता इस मामले में हो ही नहीं रही है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि हमें नहीं भूलना चाहिए कि जब विपक्षी दलों का नेतृत्व करते हुए Abhishek Manu Singhvi chief justice of India D Y Chandrachud के पास गए थे कि भाई किस तरह से जांच एजेंसीज हम पर हमला बोल रही थी, तो उन्होंने कहा था कि देखिए हम एक ब्लैंकेट आदेश नहीं जारी करेंगे जांच एजेंसीज को लेकर, इकलौते मामले जब आएंगे तो वो लेकर आइए हमारे साथ। अब इकलौता मामला आया था, उसमें जिरह में हमने सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी भी देखी थी, मगर नतीजा ये तो सुप्रीम कोर्ट का यहां पर एक तरह से फर्ज बनता है कि वो कम से कम ऐसे मुद्दों पर पारदर्शी तरीके से कदम उठाए, क्योंकि देखिए मुद्दा यहां सिर्फ नाइंसाफी का नहीं है, मुद्दा यहां है कि अगर एक के बाद एक के बाद एक करके इस तरह से विपक्ष के नेता जेल में ठूसे जाते रहेंगे तो आपका लोकतंत्र तो छलावा हो जाएगा ना।
अभी सर आप सही कह रहे हैं, लेकिन जो न्याय का दर्शन है, आइडिया जो आइडिया ऑफ जस्टिस जो है, दरअसल वो वैक्यूम में नहीं है, शून्यता में नहीं है, वह भी समाज सापेक्ष है।
हम्म।
जी।
जितना लोकतांत्रिक, जितना न्यायिक आपका समाज बनेगा, जितना न्यायिक और जितना जुडिशियस आपकी बौद्धिक जगत आपका होगा, उतनी ही बेहतर आपकी न्यायपालिका होगी। दुनिया में आप कहीं भी जाइए देख लीजिए, जो बेहतर डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं, डेमोक्रेसी जहां पर बेहतर हैं, वहां पर न्यायिक व्यवस्था भी बेहतर है।
हम्म।
इसलिए मैं अपने देश के न्याय तंत्र पर कोई कमेंट किए बगैर हम अपने न्याय व्यवस्था का सम्मान करते हैं, लेकिन इसके बावजूद हम ये कहते हैं कि हमारा समाज जैसा है वैसा ही हमारा न्याय है, वैसा ही हमारा राजनीतिक तंत्र है, वैसा ही हमारा मीडिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये न्यायिक विधान को चलाने वाले लोगों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि कैसे वो सबको लीड कर सकें और भटके हुए जो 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 कंपोनेंट्स हैं समाज के, उनको कैसे वो भटकाव से रोक सकें। अब जैसे आपने एक उदाहरण दिया इलेक्शन कमीशन का,
हम्म। हम्म।
न्यायिक व्यवस्था ने बहुत बेहतर सुझाव दिया था, लेकिन सरकार ने कहा कि नहीं, हम नहीं मानेंगे।
हम्म।
अब आप बताइए कि अगर अगर आयोग जो है, चुनाव आयोग भारत का, वह गवर्नमेंट के किसी डिपार्टमेंट की तरह बन जाएगा, यानी सिर्फ प्राइम मिनिस्टर तय करेंगे कि कौन कमिश्नर बने इलेक्शन का, तो कैसे वो न्यूट्रल एम्पायर होगा?
हम्म। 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 बिल्कुल। ठीक है।
तो ये कोशिश जरूर कर रही है न्यायपालिका, लेकिन वो कोशिश कामयाब नहीं हो रही है।
ठीक है। प्रज्ञा, देखिए, ठीक है, Urmilesh जी ने बहुत ही डिप्लोमेटिक अंदाज में कहा कि हम न्याय प्रक्रिया पे सवाल नहीं उठा सकते और उठाना भी नहीं चाहिए, मगर देश की जनता कुछ चीजें देख रही है।
जी।
और मैं स्पष्ट कर दूं, जब मैं ये बात कह रहा हूं तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि भाई फैसलों का उन घटनाओं से कोई संबंध है जो मैं अभी बताने वाला हूं। रिटायरमेंट को कूलिंग ऑफ पीरियड भी नहीं होता और रंजन गोगोई जो हैं वो राज्यसभा भेज दिए जाते हैं भाजपा की मदद से। अशोक भूषण, जस्टिस अशोक भूषण एनसीएलएटी के प्रमुख बता देते हैं, no cooling off period. Abdul Nazeer जो है वो तेलंगाना के राज्यपाल बना दिए जाते हैं। जस्टिस शाह जो है वो प्रधानमंत्री Narendra Modi की भूरी भूरी प्रशंसा करते हैं। जब देश की जनता के सामने ये तमाम प्रश्न आते हैं, इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है कि भाई न्यायपालिका भी आ, उन पैमानों पर खरी उतरे जिन पैमानों पर हमारी राजनीतिक व्यवस्था और मीडिया को खड़ा किया जाता है।
जी। <clears throat> जी देखिए Abhisar, कानून आप कितना ही अच्छा बना लें, लेकिन उसका जिनको पालन करना है और जिन्होंने करवाना है, आपके एग्जीक्यूटिव, आपके इलेक्टेड जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनकी क्वालिटी से डिटरमिन होता है जस्टिस सिस्टम आपका।
हम्म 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 हम्म
वो वो इससे हम भाग नहीं सकते कि अच्छे से अच्छा कानून भी मिसयूज जिसे हम कहते हैं हो सकता है, और कानून ना भी हो तो भी जस्टिस दिलाया जा सकता है जनता को।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि क्योंकि ये ये हमारे देश में एक नई प्रॉब्लम आ रही है कि जो मीडिया है उसका काम है ये कि वो कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को सिंपल करें, आपको बताएं।
हम्म हम्म हम्म
अब देखिए जस्टिस स्लो ही होता है, स्पीडी जस्टिस का मतलब कैंगरू कोर्ट नहीं चाहिए।
या या
जस्टिस स्लो होता है तो आप उसकी स्लो रिपोर्टिंग करिए, डिटेल रिपोर्टिंग करिए।
हम्म
आप कोर्ट के किसी एक स्टेटमेंट को उठा लेते हैं जो आपको लगता है कि सरकार के फेवर में है या आपके फेवर में है या आपको अच्छी लगी कोई सेंसेशनल बात, आप उसको बढ़ा चढ़ा के दिखा देते हैं।
हम्म
क्या ये जस्टिस के पर्पस को सर्व कर रहा है?
हम्म बिल्कुल हम्म
नहीं। तो यही एक प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग जेल में हैं। पहले अरेस्ट होता है, फिर इन्वेस्टिगेशन होता है, केस चलता रहता है।
हम्म
ये तो इसीलिए लोगों को लगता है कि नाइंसाफी है, because justice should be seen to be done as well.
बिल्कुल। और मैं बतलाना चाहूंगा कि अ, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस जस्टिस मदन लोकुर ने साफ तौर पर कहा था कि यहां चार्जशीट फाइल हो जाती है, आधो आधी अधूरी चार्जशीट फाइल होती है, दस्तावेज भी फाइल नहीं होते हैं, और उसके बाद न्याय की प्रक्रिया शुरू होती है, सबूत जुटाए जाते हैं। तो अपने आप में बहुत ही स्केदिंग कमेंट था जांच एजेंसीज के ऊपर, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। मगर क्या कुछ होगा हम नहीं जानते। बहुत बहुत शुक्रिया Urmilesh आपका और प्रज्ञा इस चर्चा में शरीक होने के लिए। India ki Baat में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।